दोस्तों बात करने वाले हैं ITBP में निकलकर आने वाली कांस्टेबल की एक नई भर्ती के बारे में। इसका जो है शॉर्ट Notification जारी हो चुका है। ये भर्ती का आवेदन जो है 20 जुलाई से आवेदन स्टार्ट हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, 20 तारीख से आप इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। 10वीं पास की वैकेंसी आपके रहने वाली है। साथ ही साथ आपको जो इसमें आईटीआई भी बोला गया है और भी इसमें कई प्रकार के अलग अलग एलिजिबिलिटी कंडीशन को रखा गया है। हम बात करेंगे इस भर्ती के शॉर्ट Notification के बारे में, क्योंकि इसका जो है शॉर्ट Notification यहाँ पे जारी कर दिया गया है। देखिए ITBP में ना ऑलरेडी जो है दो वैकेंसी आ चुकी है। अभी आप देखेंगे तो एक वैकेंसी यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा, ये आपका head constable education and street counsellor की वैकेंसी आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। इसके बाद से आप देखेंगे तो यहाँ पे और आपको एक वैकेंसी शो हो रहा होगा जिसमें आपको लिखा गया है, देखिए advertisement for the post of sub inspector, यहाँ पे staff nurse, assistant sub inspector, pharmacist के। तो ये दो वैकेंसी ऑलरेडी आ चुकी है। इसके अलावा एक और वैकेंसी जो है अभी अभी यहाँ पे आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस वैकेंसी के लिए भी फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। और बहुत जल्द मैं आप लोग को एक फॉर्म भरने का भी वीडियो लेकर आ जाऊंगा, कैसे आपको फॉर्म को भरना है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बता दूंगा। अब वो जो तीसरी वैकेंसी के बारे में मैं डिस्कस करने वाला हूँ वो अभी तक यहाँ पे नहीं शो हो रहा है, लेकिन उसका जो है एडवर्टाइजमेंट आ चुका है, बहुत जल्द यहाँ पे वो भी आपका शो कर देगा। अब देखिए यहाँ पे हम वो Notification आपको दिखाना चाहेंगे। आप देख सकते हैं ये जो है आपकी Notification है। ये देखिए 4 जो है जुलाई के डेट में आपको Notification जारी हुआ है ITBP के द्वारा, ITBP पुलिस फोर्स के द्वारा। और यहाँ पे क्या बताया गया कि रिलीज ऑफ एडवर्टाइजमेंट, मतलब एडवर्टाइजमेंट रिलीज करने के रिगार्डिंग सब्जेक्ट में बात किया गया। इसमें बताया गया कि यहाँ पे कांस्टेबल या ट्रेड्समैन की वैकेंसी रहेगी, Tailor & Cobbler की वैकेंसी आपकी रहने वाली है। इसमें बताया गया कि please find enclosed with the window advertisement for recruitment to the post of constable या tradesman, tailor and cobbler in ITBP police force. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है एडवर्टाइजमेंट जारी करने के लिए जो है इन्होंने जो है सबको जो है क्या किया हुआ है, लेटर को लिखा हुआ है। ये सारे जो है लोगों को जो है copy forwarded with the request to download details advertisement from ITBP। इन सबको जो है जो भी ITBP के सब जो है डायरेक्टर देख रहे हैं ना, ज्वाइंट सेक्रेटरी देख रहे हैं, ज्वाइंट सेक्रेटरी, ये सभी लोग चेयरमैन, इन सबको जो है लेटर लिखा गया है 18 पर्सन को। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये इसका जो है शॉर्ट Notification यहाँ पे जारी किया गया है। ये जो वैकेंसी है फ्रेंड्स किस पद पे है, तो कांस्टेबल या ट्रेड्समैन का पद इसे बोला जाएगा। Tailor & Cobbler के पोस्ट यहाँ पे आपको रहने वाले, Tailor & Cobbler ये आपकी वैकेंसी रहने वाली है, जिसमें आपका ग्रुप सी टाइप की वैकेंसी होगी। और ये वैकेंसी जो है online application के थ्रू फॉर्म भरे जाएंगे। यहाँ पे इंडियन सिटीजन मेल और फीमेल दोनों प्रकार के कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। नेपाल एंड भूटान के लोग भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। लेवल 3 की आपकी सैलरी यहाँ पे मिलने वाली है। Non ministerial non gazetted vacancy होने वाली है। और इसमें पे मैट्रिक्स आप देख सकते हैं 21,700 लेकर 69,100 की आपकी जो है पे मैट्रिक्स यहाँ पे रहने वाली है। यानी इन हैंड सैलरी अगर हम बात करें तो इसमें आपकी जो है 30,000 के आसपास जो है इन हैंड सैलरी आपको स्टार्टिंग में देखने को मिलेगा, अलाउंसेंस वगैरह अगर हम इसमें ऐड करते हैं तो।
अब यहाँ पे आप देखेंगे डिटेल एडवर्टाइजमेंट यहाँ पे रोस्टर वगैरह दिया गया है, कैटेगरी वाइज मेल के लिए कितना है, फीमेल के लिए कितना है। तो Constable Tailor की बात करें तो 18 वैकेंसी है, मेल के लिए यहाँ पे देखेंगे 16 और फीमेल के लिए 2 वैकेंसी है। Constable Cobbler की बात करें तो 33 वैकेंसी है, मेल के लिए 28 और फीमेल के लिए 5 वैकेंसी यहाँ पे आपकी रखी गई है। तो इस तरह से आपको जो है ना कैटेगरी वाइज भी दे दिया गया है और मेल फीमेल वाइज भी वैकेंसी को दिखा दिया गया है और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी भी आपको दिखा दिया गया है। अब यहाँ बताया गया कि ये वैकेंसी इंक्रीज और डिक्रीज भी हो सकती है बिना किसी नोटिस के। इसका जो हक जो है ITBP Recruitment के पास जो है सुरक्षित है। अब बात करें फॉर्म फ़ी के बारे में तो मात्र सौ रुपये आपको एप्लीकेशन फ़ी लगता है फॉर्म भरने के लिए। और अगर कोई फीमेल है, एस सी एस टी कोई कैंडिडेट्स है या कोई एक्स सर्विसमैन है, उनको जो है यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगता है, उनको जो है एक भी रुपया फ़ी नहीं देना होता फॉर्म भरने के लिए। बात करें यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की तो देखिए यहाँ पे ना एज लिमिट सबसे पहले समझ लीजिए अठारह से तेईस वर्ष की आपकी उम्र सीमा गणना किया जाएगा। और जो लास्ट डेट है ना फॉर्म भरने का, वो लास्ट डेट पे आपका काउंट करा जाएगा। तो 20 अगस्त आपका जो लास्ट डेट रखा गया फॉर्म भरने का, तो इस डेट पे 20 अगस्त 2024 में आपको सबसे नीचे लेकर आता हूँ, ये देखिए बीस सॉरी अट्ठारह अगस्त रखा गया है। 18 अगस्त 2024 को जो है आपकी उम्र की गणना यहाँ पे जो है करी जाएगी, जो भी चीज़ें यहाँ पे होने वाली है। तो 18 अगस्त को जो है आपका उम्र जो है कितना होना चाहिए फ्रेंड्स, 18 अगस्त, यहाँ पे मैं इसे मिटा देता हूँ, ये देखिए कितना होना चाहिए फ्रेंड्स, 18 अगस्त। जी हाँ दोस्तों, 18 अगस्त को आपका जो है ना एज जो है 18 हो जाना चाहिए और 23 वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ पे बात करें क्वालिफिकेशन की तो यहाँ पे 10वीं पास आप हो चुके हैं तो फॉर्म को अप्लाई करेंगे। और आपको जो है ना 2 साल का एक्सपीरियंस बोला गया है किसमें, तो Tailor and Cobbler में। अगर 2 साल का एक्सपीरियंस नहीं है तो और में यहाँ लिखा गया है आप जो है 1 ईयर का आईटीआई सर्टिफिकेट हासिल किए हुए हैं इस फील्ड में आ, किसी भी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से या वोकेशनल इंस्टीट्यूट से, तो आप जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर ये भी नहीं है तो या लिखा गया है 2 साल का डिप्लोमा कर रखा हुआ है आपने इस ट्रेड में, जिस ट्रेड से वैकेंसी निकाली गई है, तो भी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो कोई एक होना चाहिए, या तो सर्टिफिकेट होना चाहिए आईटीआई वाला 1 ईयर वाला, या 2 साल वाला डिप्लोमा होना चाहिए, या आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। 10वीं तो ज़रूरी है यह है। अब यहाँ पे बताया गया कि ऑनलाइन मोड में आपको फॉर्म को भरना है, इसी वेबसाइट से आपको फॉर्म को भरने भरने हैं, ऑफलाइन आपको यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं करे जाएंगे। और जैसे ही सारी इन्फॉर्मेशन आएगी इसी वेबसाइट पे आएगी डिटेल एडवर्टाइजमेंट। जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि 2 वैकेंसी ऑलरेडी यहाँ पे चल रही है, उन दोनों का डिटेल एडवर्टाइजमेंट आपको वेबसाइट पे देखने को मिल गया है क्योंकि उसका आवेदन स्टार्ट हो चुका है। इसका भी जैसे ही नज़दीक आएगा थोड़ा सा समय, 20 तारीख से आवेदन स्टार्ट हो रहे हैं 20 जुलाई से, तो हो सकता है कि 15 से लेकर 18 के बीच जो है ये लोग आपका नोटिफिकेशन वहाँ पे रिलीज कर दें, डिटेल नोटिफिकेशन, जिसमें आपका सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, हाइट, दौड़, ये सब भी उसमें आपको देखने को मिल जाएगा। देखिए ITBP की वैकेंसी है तो कोई भी वैकेंसी हो इसमें, भले वो किसी डिपार्टमेंट का आता हो, सबके लिए फिजिकल सेम होता है, सिलेक्शन प्रोसेस सबके लिए सेम होता है। तो इसमें देखिए सबसे पहले आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, पीटी होगा, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होता है, फिर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, फिर आपका रिटन एग्जामिनेशन होता है। तो ITBP में ना शुरू से ही फिजिकल होता है, उसके बाद से डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और फिर आपका रिटन एग्जाम होता है। रिटन एग्जाम बहुत ही आसान होता है क्योंकि लास्ट स्टेज में आपका रिटन एग्जाम जो होता है ना बहुत ईजी होता है। फिर आपका डीएमई होता है और उसके बाद से आरएमई होता है। तो ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस जो यहाँ पे छः नंबर में बताया गया है, यही सिलेक्शन प्रोसेस सबका होता है, भले वो किसी भी डिपार्टमेंट का हो, एजुकेशनल का हो या अभी जो वैकेंसी आई हुई है नर्स वगैरह का उसका भी हो, सेम यही सिलेक्शन प्रोसेस है। हाइट वगैरह भी सबका सेम है। आवेदन जो है 20 जुलाई से स्टार्ट होगा। हम 20 जुलाई को एक प्रॉपर वीडियो ला देंगे कैसे फॉर्म को भरना है और 18 अगस्त तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ये Notification डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप जो है गूगल में जाएंगे, सर्च करेंगे डिफेंस जॉब पोर्टल। क्या सर्च करना है आपको? डिफेंस जॉब पोर्टल। जैसे आप सर्च करेंगे आपके सामने जो है इस प्रकार से वेबसाइट खुलेगा और यहाँ देखेंगे इसके बारे में लिखा गया post ITBP constable online form 2024। आप इसको ओपन करेंगे, यहाँ पे इस वैकेंसी के बारे में सारी जानकारी आपको मिल जाएगा और हाइट वगैरह भी यहाँ पे देखिए बता दिया गया, यही आपकी हाइट जो है रहती है मेल के लिए और फीमेल के लिए, आप चेक कर सकते हैं। और इसके बाद से यहाँ पे आपको जो है ना Notification डाउनलोड करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, आप यहाँ से क्लिक करके Notification को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको जो इस भर्ती के बारे में जानकारी समझ में आया होगा। जैसे इसका आवेदन स्टार्ट होगा हम प्रॉपर एक वीडियो लेकर आएंगे कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। अगर हम इस Notification को डाउनलोड करके आपको दिखाएं तो इसमें भी आपकी हाइट जो है ना वही बताई गई है। मैं आपको दिखा देता हूँ ये Notification डाउनलोड करके। आप अगर Notification देखना चाहते हैं ना हाइट वाला, तो Notification आप एक बार चेक कर सकते हैं। चलिए मैं इसे जो है ना डाउनलोड कर लेता हूँ इसमें, और यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये Notification अगेन मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। ये देखिए, ये आपका जो है किसके लिए वैकेंसी है फ्रेंड्स, तो एजुकेशन एंड स्ट्रीट काउंसलर की वैकेंसी है। इसमें भी आप देखेंगे तो अच्छे खासे पद हैं और इसलिए मैं इसे दिखा रहा हूँ ताकि आपको हाइट वगैरह का जो कन्फ्यूज़न है वो थोड़ा सा दूर हो सके। इसमें जो अपर एज में छूट मिलता है, विशेष ध्यान दीजिएगा, अपर एज में ना तीन साल जो है आपको ओबीसी को मिल जाता है छूट और एस सी एस टी को आपका जो है ना पाँच साल का छूट मिल जाता है सबके लिए। जी हाँ दोस्तों, अब देखिए यहाँ पे for other state and union territories एक सौ सत्तर सेंटीमीटर हाइट है और एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर फीमेल के लिए है, और मेल यहाँ पे चेस्ट होता है तो अस्सी से पचास सेंटीमीटर, और अगर इस जगह से कोई आता है तो उनका हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, अगर कोई एस टी आता है तो हाइट उनका जो है ये रहता है। तो इसकी जो है हाइट सबके लिए सेम होता है, भले वो किसी भी कैटेगरी का फॉर्म भर रहा हो, वो नर्स के लिए फॉर्म भर रहा हो या कांस्टेबल के लिए फॉर्म भर रहा हो, कोबलर के लिए भर रहा हो, ट्रेड्समैन के लिए भर रहा हो, सबके लिए हाइट जो यहाँ पे क्या होता है सेम ही होता है, देख रहे हैं ना। तो ये हाइट जो है डिटेल Notification से भी आप यहाँ पे डाउनलोड करके समझ सकते हैं। यहाँ पे ये सारी जानकारी सिलेक्शन प्रोसेस पीटी पीएसटी भी यहाँ पे देखिए सेम वही है। फेज वन में ही आपको देखिए यहाँ पे बताया गया कि फिजिकल होगा। अब फिजिकल में देखिए मेल को जो है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की रेस करनी होती है और यहाँ पे लॉन्ग जंप हाई जंप करना होता है और यहाँ पे तीन चांस मिलता है लॉन्ग जंप के लिए और इसमें भी आपको इतना फीट का हाई जंप करना होता है जो कि तीन चांस मिलता है, साढ़े तीन फीट का, ग्यारह फीट का लॉन्ग जंप है। यही फीमेल की बात करें तो आठ सौ मीटर की रेस करनी होती है four point four five metre minute में, मतलब चार मिनट पैंतालीस मिनट में। और लॉन्ग जंप करना होता है नौ फीट, तीन चांस मिलते हैं। और हाई जंप करना होता है तीन फीट, यहाँ पे आपको जो है ना आ, तीन चांस मिलते हैं। तो ये आपके जो फिजिकल होते हैं जो कि सबके लिए सेम रहता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं रेस जो करना है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की वो साढ़े सात मिनट में कंप्लीट करना होता है मेल को, और फीमेल को चार मिनट पैंतालीस सेकेंड में। और हाई जंप मेल को साढ़े तीन फीट करना होता है और फीमेल को तीन फीट करना होता है। लॉन्ग जंप नौ फीट करना होता है फीमेल को और लॉन्ग जंप मेल को ग्यारह फीट करना होता है। ये सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर होता है। उसके बाद से आपका जो है रिटन एग्जाम होता है। फेज़ टू में देखिए रिटन एग्जाम होता है, तो जिस पद के लिए आप फॉर्म भरेंगे उसके अकॉर्डिंग रिटन एग्जाम होगा। ये देखिए सौ मार्क्स का इसमें रिटन एग्जाम हो रहा है। फिजिकल जो क्वालिफाई करेगा उन्हीं को होगा। यहाँ पे बताया गया देखिए जनरल इंग्लिश, जनरल हिंदी होता है, जनरल अवेयरनेस होता है, quantitative aptitude and simple reasoning होता है, और साइकोलॉजी के यहाँ पे साठ मार्क्स के यहाँ पे क्वेश्चन आपको। अब साइकोलॉजी यहाँ इसलिए घुसाया गया क्योंकि यहाँ पे जो पद है ना थोड़ा सा अलग है। अब अब कांस्टेबल ट्रेड्समैन के लिए भरेंगे तो हो सकता है कि ट्रेड्स से आपके जो है यहाँ पे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे, समझ रहे ना। तो ये चीज़ें यहाँ पे आपकी रहती है फ्रेंड्स। तो आशा करता हूँ आपको जानकारी समझ में आया होगा। डिटेल Notification जैसे आएगा फ्रेंड्स हम आपको जो है एक अलग से वीडियो बना देंगे और एक फॉर्म भरने का भी प्रोसेस आपको बता दें कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।